दिल्ली सीएम और दिल्ली शराब घोटाला के प्रमुख आरोपी अरविंद केजरीवाल फिर से तिहाड़ जेल चले गए हैं। सुप्रीम कोर्ट द्वारा दी गई 21 दिन की अंतरिम जमानत का समय खत्म होने के साथ ही केजरीवाल को सरेंडर करना पड़ा है। हालांकि इस सरेंडर को कुछ दिन और टालने के लिए दिल्ली सीएम ने भरसक प्रयास किए, लेकिन ये तमाम कोशिशें काम नहीं आईं। दो जून को केजरीवाल की भव्य विदाई हुई। दिल्ली सीएम ने पहले राजघाट पहुंचकर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दी, फिर कनॉट प्लेस में स्थित हनुमान मंदिर गए और उसके बाद आप दफ्तर जाकर अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं से मिले और ये सब करने के बाद तिहाड़ पहुंच गए। तो ये रही आज की खबर। दिल्ली शराब घोटाला और केजरीवाल की जेल, इन सब को साइड में रखते हैं। केजरीवाल गुनहगार हैं या बेकसूर, इसका फैसला कोर्ट करेगा। मगर इस पूरे घटनाक्रम को जिस तरह Aam Aadmi Party पेश कर रही है, उसका हिसाब कौन करेगा? Aam Aadmi Party और खुद अरविंद केजरीवाल अपनी तुलना Shaheed Bhagat Singh से कर रहे हैं, उस भगत सिंह से जिसने इक्कीस साल की उम्र में देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी। वो भारत के नेशनल हीरो हैं। केजरीवाल को लेकर Aam Aadmi Party कुछ ऐसे ही पोस्ट कर रही है जिसमें उन्हें नए भगत सिंह की तरह पेश किया जा रहा है। Aam Aadmi Party के इस पोस्ट को देखिए, लिखा है, कर्तव्य पूरा करके वो फिर भगत सिंह के रास्ते पर चल दिया। क्या Aam Aadmi Party को मालूम भी है कि भगत सिंह क्यों जेल गए थे और कैसे जेल गए थे? क्या वो शराब घोटाला मामले में जेल गए थे? अब ये दूसरा पोस्ट देखिए, लोकतंत्र बचाने की लड़ाई में जेल जाने को तैयार केजरीवाल। लोकतंत्र बचाने की लड़ाई मतलब लोकतंत्र खतरे में है। खतरे में है तो इंडी दल और खुद आप कैसे दो सौ पंचानवे सीट जीतने का दावा कर रही है? और शराब नीति घोटाला मामले में जेल जाकर अरविंद केजरीवाल कौन सा लोकतंत्र बचा रहे हैं? केजरीवाल का तीसरा पोस्ट देखिए, इसमें लिखा है, मैं देश को तानाशाही से बचाने के लिए जेल जा रहा हूं, मुझे इस बात पर गर्व है। क्या वाकई केजरीवाल देश को तानाशाही से बचाने के लिए जेल जा रहे हैं? मतलब ईडी ने उन्हें बेवजह दिल्ली लिकर पॉलिसी स्कैम का मास्टरमाइंड बताया है। बात साफ है, ना तो Kejriwal Jail जाकर भगत सिंह की राह पर चल रहे हैं, न जेल जाकर वे लोकतंत्र बचाने का काम कर रहे हैं और न ही देश को तानाशाही से बचाने के लिए जेल जा रहे हैं। Kejriwal Jail जा रहे हैं क्योंकि वह देश के सबसे चर्चित घोटाले के आरोपी हैं। खैर, केजरीवाल ने जेल जाने से पहले ही मेडिकल चेकअप का हवाला देते हुए सात दिन की मोहलत मांगी थी, लेकिन राउज एवेन्यू कोर्ट ने अपने फैसले को पाँच जून तक के लिए सुरक्षित कर दिया। यानी अरविंद केजरीवाल की बेल को लेकर पाँच जून को कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। ईडी ने इसका विरोध भी किया है, लेकिन ऐसी संभावना है कि अदालत केजरीवाल को मेडिकल जांच के लिए कुछ दिनों की मोहलत दे सकती है। वैसे भगत सिंह से केजरीवाल को कंपेयर करने पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही कंटेंट्स के लिए Shabd Sanchi को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।